तार्क ही अमर हो जाएगा माराई सुकदेब जी ने कहा मेरे भागवत रूपी अम्रत को तुमने क्या ये अपने अम्रत के समान जाना है कहा काँच का टुकुड़ा कहा माराश मड़ी मड़ी में और काँच के टुकुड़े में तो बहुत आसमान का फरक होता है इसलिए नहीं मुझे ये श्विकार नहीं है इसलिए देवतावी धिकारते हैं इस मानवों को क्योंकि भगवान की कथा को छोड़ते हैं देवताश्वायम केते हैं कि जे कथा हमारे लिए दिरलब है ये हम को मिलती तो बड़ा आनंद प्राप्त हो देवताव के लिए भी भगवान की कथा नहीं मिली है केवल कथा को इश्यमृत लोक में सुनाई जाती है स्वरलोगों में कथा नहीं सुनाई जाती है शोत जी ने कहा सौनकादिक रिशियों से एहे रिशियों एक बार क्या हुआ देवरिशी नारेज जी नाराण नाराण करते हुए जा रहे थे विचरन करते करते देवरिशी नारेज जी विचार करते हैं मैं कौन-कौन के घर गया हूँ किस किस देवतां में लडाई करवा चुका हूँ कौन-कौन में लडाई नहीं करवाई है बात याद आती है कि मैंने आज तक बोले बाबा की घर तो में गया ही नहीं है ओहो कितनी सुन्दर बनती है उनके घर में देखिये उनके गले में सर्फ हाँ और उनके छोटे लाला का बाहन क्या है चूहा अगर सर्फ चूहे को देख लेगा क्या चूहे को छोड़ देगा कभी नहीं छोड़ेगा लेकिन कभी लडाई होती नहीं है आपस में ऐसे मिल जुलकी रहते हैं महरा उनकी पत्नी का बान है सेर और भुले बाबा का बान है नादिया बाबा नादिया बाबा को सेर देख लेगा तो छोड़ देगा कभी नहीं लेकिन मारा लड़ाई कभी नहीं होई है एक ही घाट में दोनों पानी पीते हैं मारा कभी लड़ाई होई नहीं हाँ हाँ आज मुझे लगता है कि इनी के घर में जाऊँ पर लड़ाइं कि देवर्भ जी नार्ची नाराद आप अंगे भूले बाबा रहे नहीं मैया पारवत्थी थी माईया ने देखा नारचू को ओ heut are बट दुनों के बाद आये सीधे निगल जादे कभी हमारे घर को आते नहीं आज कैसे रस्ता भूल गई नारज जी कछु बात नहीं है मैया अरे नहीं नहीं कछु तो बात है क्यों नहीं आते हैं बोले मैया ऐसी बात है हम यहां होके जा रहे थे तो हमने सोची चलो मैया पार्वती से ही मिलते चलते हैं हाँ हाँ बहुत शंदर बात है नारज आओ बिराजी नारजी के लिए मैया पार्वती ने शंदर आसन दिया और वेठां दिया तो मैया पार्वती आकर के नारज जी से कहने लगे नारज जी हमारे स्वामी हमसे कुछ ज्यादा प्रेम करते हैं नारज जी नहीं गहा अच्छी बात है कैसे बुले गुरु मंत्र देता है तो कहते हैं बेटा सिश्च शे क्या के गोपनियम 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 प्रेत्न तहा केते हैं के वेडा इस मंत्र को गोपनिय रगना बताना मत किशी को लेकिन हमारे स्वामी जी भी तो अपने गुरु मंत्र को ही मुझे बता देते हैं नारीजी ने कही बहुत अच्छी बात है, देवी, यह तो पती-पत्नी का प्रेम होता है, जबी तो प्रेम बढ़ता है, पारवती ने कहा, महाराज, हमारे स्वामी तो भौत ही बोलें, उनकी दो बात ही छोड़, नारीजी ने कहा, ओ ओ ओ ओ तो बात तो अब बन गई, चलो क कोई बात नहीं ऐसा आय अच्छा तुम्हारे स्वामी तुमसे बहुत प्रैम करते हैं बहुत प्रैम करते हैं मैं कहती हूं स्वामी जी भोजन कर लो तो कहते हैं भोजन बाद में करूँगा पहले सारी बातों को बता दूँगा जब भोजन करूँगा भोजन भी नहीं करते ह पहले तो नारज जी ने कहा देवी एक बात पूछो अरे पूछो नारज क्या बात है वोले तुम्हारे स्वामी के गले में जो मुंडों की माला पड़ी है वो किसके मुंडे है तो मालूम होगो पारवती जी पी चट गए ओहो नारज इसका तो आज तक भी नहीं है मालूम मुझे तो क्या प्रेम करते हैं मेरे स्वामी इतने प्रेम करते हैं इतने प्रेम करते हैं क्या प्रेम करते हैं कुछ प्रेम नहीं करते हैं देखावट का प्रेम करते हैं तुम्हारे स्वामी पार्भति ने कहा नारत आज कुछ भी हो जाःगी आने दो मेरे श्वामी अब तो यही बात पूछूंगी मैंने सुना ओ हो इतने प्रेम करते हैं सारी बात बता देते जो मुख्य बात थी वो ही छुपा के रखी है मेरे से बोले हाँ देवी जो मुख्य बात थी वो ही तुम्हारे स्वामी ने छुपा रखी है तुमसे आज तक नहीं बताया बोले नहीं नारत बिलकुल भी नहीं बताया आज तक बिलकुल भी नहीं तो जाओ तुम अपने स्वामी से पूछ लेना अब हम तो चलते हैं पारवती ने कहीं नहीं नहीं नारग तुम्हारे सामने पूछोंगे आरे अरे देवी फिर्ट को बहुत बुरा काम हो जाएगा हमारे स्वामने पूछेगे हमारा तो नाम ही मत लेना अच्छा भूले हाँ ये मत कहना के नारग हमारे घर पर आए विलकुल मत बताना नहीं तो देवी गड़बड हो जाए अच्छा ठीक है नारग जी नहीं कहूंगी नारग नारार नारार करतो है कैलास से चल पड़े हैं मारे और सूत जी ने कहा इस प्रकार से भगवान शंकर जी आए है पहले क्या था कि पहले भवन बनता था तो उसमें एक भवन अलग से बनता उस भवन पर लिखा देता को को भवन जैसे मैयाय रूट जाती अपने पती देवों से तो उसमें जाकर के सो जाती इसलिए पती देवों समझ जाते के हमारी देवी जी जी हमसे रूट गई है इसलिए आज पार्वती मैया उसी भवन के लिए दौर पड़ी है वहां जाकर के सो जाती है बगभाई शंकर आये कहने लगे अरे देवी अरे देवी लेकिन देवी की बात नहीं शुरी मैया ने बगभाई शंकर केते हैं अरे देवी तु कहा हैं तो गड़े जी आते हैं दोड़े दोड़े अरे पिता जी पिता जी आज तो मैया ने वोजन भी नहीं बनाया जरूर लगा है तुरण कर बहुत आज शूत जी ने कहा भगवां। शंकर जी मैं भार्वति के यहां चलप रेए हुआ सब्सेस नहीं। क्यों अरे आपको उपर से काले हो और अंदर से भी काले हो आज समझी हूँ मैं तुमको तुम कहते हैं मैं तुमसे इतना प्रेम करती हूँ इतना प्रेम करता हूँ इतना प्रेम करता हूँ तुम नहीं तुम तो केवल दिखावट का प्रेम करते हैं आज मैं तुमारी लीला क और शमज गई है यहों देवी ऐसी कैसी बात है बोले बात कुछ नहीं है पहले यह बताओ तुम जे गले में मुंडों की माला धारन करते हैं तुझे मुंड किसके है भगवान शंकर जी कहने लगे अरे देवी जब यह तो मैं कह रहा हूं तुमसे मैं बहुत प्रेम करता हूं बोले कैसे बोले आप जिंदी हो जीवित हो जब तक तो प्रेम करता हूं और जिंदी होकर तो मर जाती हो फिर भी तुमसे प्रेम करता हूं तुमारे मुंडों को मैं अपनी माला में पैन लेता हूं पारभती ने कहा माराज आज मालूम पढ़ाए माराज क्या मैं मर जाती हूं आप नहीं मरते हैं नहीं मैं तो अमर कथा सुन रखी इसलिए मैं अमर हूं पारवती ने आप देख लो यह सारे तुम्हारे ही मुंदे हैं तुम मरती है मैं तुम्हारे शिर को मेरी माला में पहल लेता हूँ अच्छा बस एक सुमिर्णा की और जरूरत है मेरी माला तैयार हो जाएगी एक सो आठ की बनकर के तैयार हो जाएगी पारवती ने कहा माराज अब कुछ भी हो जाएगी बिल्कुल भगवन शंकर जी ने कहा तो देवी क्या करोगे बोले हमको भी अमर होना है अब भी होना है बोले नहीं देवी अब अमर कैसे होगी अब नहीं हो सकते बोले नहीं माराज कुछ भी करो अमर कदा पुने सुनाओ म अच्छा आप अमर्क था सुनेगे वह था तो बगबान शंकर जीने देखे हैं आप अपक्षाइब को यहां पर है तो नहीं हमारी अमर्क था को सुनेगा तो नहीं ये देखकर क्या हो जल्ले है तो मैया भार्वती गई हैं तो देखती है क्या कि पशु पक्षी बैटे हुई है ब्रक्ष में पारविती लोटकर करके आई मारज माराज कोई नहीं है लेकिन पशु पक्षी जुरूर है भगबन सिंकर जी ने कहा अच्छा Philadelphia तो भगबन सिंकर जी ने दमरू को लिया है जोर से बयाया महराई तो सारे पक्षी कैलास को छोड़ करके उड़ जाते हैं लेकिन वहाँ पर एक शुका फूटा हुआ अन्डा पड़ाता वो महराई नरजीवित था सजीवित नहीं था उसमें कोई जीव नहीं था पारवती ने विचार किया इसमें तो कोई जीव भी नहीं है ये क्या कता सुनेगा भगवाई शंकर जी के पास में मैया पारवती आई पारवती ने कहा माराज अब कोई नहीं है अब अपनी अमर कता को शुवारंब कीजी आज भगवाई शेंकर जी अमर कदा सुनाते हैं वो कौन सी कता बोले वो मेरे ठाकुर्ची की कता सुनाते है भगवाई राम जी का जनम हुआ देवी उन्होंने ऐसी लिला की कता सुनाने से पहले मैया पार्विती को शचित कर दिया के हे देवी मैं तो कथा सुनाओंगा तो मुझे एक बात कहare रहा हूं तुम से ध्यान से सुनना पार्बती ने कहा बोलो महराइज के थोड़ा ओम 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 बोलते रहे न जिससे मुझे मालूम पढ़े के देवी कथा सुन रही है तुम ओम ओम बोलेंगी तो मुझे मालूम पड़ेगा कि हाँ देवी कता सुन रही है और मैं कता सुनाओं और देवी सो रही है और मैं वैसे ही भूपता रहा हूँ इसलिए मुझे भी सचित होता रहेगा कि देवी कता सुन रही है पार्वती ने का हम महराज उश्की चिंता मत कीजिए वो तो मैं जरूर कर लोगी कि भगबान शिंकर टीम ने कथा प्रारंब की है कि भगबान का जिनम हुअ भगबान नयसी लिला कि भगबानने इस्तरह राम जी की कता और राम दिया जैंश्य कृष्ण कनिया के इकता सुनाने लगे हैं तो आज निंद्रा भंगम कुथंग चेम आज मैया पार्वती को नीद आ जाती है निद्रा घेर लेती है मैया पार्वती को और मैया पार्वती शो जाती है और जैसे ही ओम ओम नाम का सब्द उचान बंद हुआ वो बालक वो शुक का बालक जो फूटा हुआ अंड़ा पड़ा था वो आज भगवन शीवित हो जाता है और मैया पार्वती के पीछे बैठ करके ओम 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 बोलने लग जाता है छो हम आप बगवाण शेंकर जी कदा सुना रहे हैं वह वालक ओव ओव ऑफ़ न हखित है अब को सुट्रि महराज ने शौनकादिक रिश्यों से कहा कि इस तरह जैसी ही कथा को बगवाण शनकर जीने प्राम दिया बगवाण शिंकर जीने जोड़ शिजेकाल लगाया बूली श्री राजराम चंदर भगवान की जय हो ए मैया जै तो बोलो कम से कम कै कचु खाके नहीं आई है मेरी मैया काउ मैया के काउ से लडाई हो जागी तो दो गाम तक आज बेसे ही पहुँ जागी भिया जै में तो बिलकूल मौन हो गई है बिलक्ट नहीं बोल रही हैin जै हो मेरी महिया कोई बात ले है। जैसी आज भगवाराम ची की जेकार लेज़ और महिया पार्वति की नेद कोले महराज महराज भगवारोय शंक्र जीन काहां देवि हाँ देवि बोलो माराज कथा बन पूरण हो गए एंहे हैं अप कथा नहीं सुन रहीं किया बोले नहीं महाराज थोड़ी सी तो कथा सुनी उसके बाद में महाराज मुझे नीद आ गई मैं सो गई भगवन शंकरजी ने का नहीं देवी आप जूट बोल रही हैं बिलकुल ओम ओम नाम के शब्द की वो चारण मेरे कानों तक आ रहा है वो में मुझे नीद आ गई माराज मैंने कथा पूरण नहीं सुनी भगवान शंकरजी ने कहा तो देवी जी कथा किस ने सुनी तो भगवान शंकरजी देखते हैं तो मैया पार्वती के पीछे आज भगवन वो शुक्का वालक पड़ा हुआ है ओम ओम सब्द का उच्छान कर भगवान शंकरजी को कभी क्रोध नहीं आया है आज भगवान शंकरजी को ऐसा क्रोध आया महराज के अपना तुर्शूल उठा लिए और कहां अवे मुर्ख अवे पापी तुने मेरी अमर कथा चोरी से सुनी है मैं तुझे जीवित नहीं छोड़ोंगा भगवान शंकरजी ने उस तुर्शूल को लेकर के आज उस वालक को मालने के लिए दोड़े हैं वो वालक शुक्का उड़ते उड़ते व्यास महराज की आसरम की तरब चल पड़ा है आंगे आगे मेरी वालक जा रहा है उड़ते उड़ते पीछे पीछे वगवान शंकरजी तुर्शूल को लेकर के दोड़ते होई चले जा रहे हैं मारे आवाई लगा रहे हैं घबरदान मुर्ख रुको मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा लेकिन वहने के नहीं सुनदा है उद्हर सूत जी ने कहा कि वीट का जो प्यास जी महाराज की पत्नी है वो आज तच्छड दिशा की तरफ अपने किशों को सुखा रही थी तो जंभाई आती है वो बालक महाराज जंभाई के साथ ही आज उसके गरम में प्रवेश कर जाता है भगवान संकर जी तरसूल को लेकर के व्यास जी महाराज के सामने पहुंच गए व्यास जी ने कहा माहराज माहराज कैसे कैसे आगवन हुआ भगवान शंकर जी ने कहा के आपके घर में मेरा सत्रू आया है बोले हाँ हाँ सत्रो बोले कैसा सत्रो बोले लीरी अमरक थाको शुनी है उसने चूरी से अच्छा बोले हाँ आज में उसको नहीं छोड़ू निकालो उसको ब्याशी जी महराज ने कहा महराज मुझे लगता है कि आज तुम कुछ जादा भामतों नहीं पी गए तुम्हें कुछ जादा नसा हो गया हो इसलिए मेरे घर में तुमारा शक्त्रू कहां से आया बोले नहीं महराज वो तुमारे घर में ही प्रवेश हुआ है उसको निकालो मैं उसका अवर्द करूँगा ब्याज जी महराज ने का अच्छा किसकी चूरी की है बोले अमर का धाकी तो ब्याज जी ने कहा जब अमर काता ही सुन ली है तो वो तो अमर हो गया तुम कैसे मार सकते तुम नहीं मार सकते लोट जाओ भगवान शंकर जी ने कहा बात भी सकते है उसने तो मेरी अमर कता सुन ली वो तो अमर हो गया हाँ बात को सकते है मैं नहीं मार सकता भगवान देखिए मनुष बड़े बड़े क्वाव सोचता है भगवान हाँ